हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं COADING DECODING, जो कि आपके SSC एग्जाम, BANK, RAILWAY हर एक एग्जाम में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाने वाला टॉपिक है। तो आइए हम इसको डिस्कस करते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसमें सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इसमें आपको सबसे पहले आपको लेटर प्लेस की नंबरिंग याद होनी चाहिए कि कौन सा लेटर किस नंबर पर आता है। तो उसके लिए हम आइए आपको दो ट्रिक लिखवा देते हैं, उसकी सहायता से आपको याद रहेगा। पहला ट्रिक है हमारा, देखिए तीन, इसकी CODING क्या होती है, इसकी CODING होती है तीन छः नौ बारह पंद्रह अट्ठारह इक्कीस और ये चौबीस। तो देखिए, जैसे कि मान लीजिए आपसे पूछा जाता है कि बताइए एम की CODING क्या होगी, अब आपको ज़रूरत पड़ती है एम की CODING क्या होगी, तो तुरंत आपको एल का पता होगी बारह, तो बारह के बाद क्या आएगा एम, तेरह पे। पूछा जाता है क्यू की CODING क्या होगी, तो क्यू के बाद क्या आता है आर, तो यदि आर का अट्ठारह है तो क्यू का क्या होगा सत्रह। तो ये आपको थोड़ा सा एक हेल्प मिल जाएगा। दूसरी ट्रिक ऐसे ही क्या है आपकी, दूसरी ट्रिक है आपकी, देखिए यहाँ पे आपको तीन का टेबल पढ़ना था, तो यहाँ पे आपका कितने का टेबल पढ़ना होगा, पाँच का टेबल पढ़ना होगा। तो यहाँ पे आप पाँच, दस, पंद्रह, बीस, उसके बाद क्या करेंगे पच्चीस। तो यही दो आपकी क्या हैं तरीके हैं जिसको आप याद कर सकते हैं पूरे लेटर प्लेस की CODING. अब आगे आते हैं, दूसरी चीज़ हमारी आती है रिवर्स, जो कि रिवर्स होते हैं। तो सबसे पहले हम आपको क्या करते हैं, रिवर्स लिख देते हैं पूरा। और इसके लिखने का तरीका क्या होता है, देखिए जैसे कि मान लीजिए ए से स्टार्ट करते हैं तो A B C D E F G H I J K L, ठीक है। अब यहीं से सीधे इसके नीचे से ही आना है लिखते हुए। अब देखिए N O P Q R S T U V W X Y Z. देखिए जो भी लेटर है इसके नीचे की जो लेटर है वो इसका क्या है, अपोजिट है। जैसे मान लीजिए कि ए का अपोजिट क्या है जेड, जेड का अपोजिट ए, बी का अपोजिट वाई, वाई का अपोजिट बी, इसी तरह से सी का अपोजिट एक्स और एक्स का अपोजिट सी। तो मतलब सभी नंबर एक दूसरे के क्या हैं, अपोजिट नंबर हैं। अब हम देखते हैं कि इसको याद कैसे करते हैं। तो आप देखेंगे, देखिए ए आएगा दिमाग में तो आपके तुरंत दिमाग में जेड आ जाएगा, क्योंकि ए टू जेड क्या करते हैं आप, ए टू जेड ही तो कुछ भी याद करते हैं। लेटर की प्लेस की इससे क्या होती है, ए टू जेड होती है। आगे आप आइए, अब देखिए आपको याद करना है बी, तो बी वाई, तो इसको आप क्या रिलेट कर लेंगे, बाय। आप किसी को बाय कहते हैं ना, बाय, जैसे कि बाय, तो इसलिए आप अब रिलेट कर लेंगे किससे, देखिए बी का वाई से। अब आगे आते हैं, ऐसे ही देखिए सी का क्या करेंगे, सी का क्या कर लेंगे आप, सी का कर लेंगे एक्स से, और इसको किससे रिलेट कर लेंगे, सिक्स से। तो कुछ देर के लिए आपको इसको क्या कर लेंगे, सी कंसीडर कर लेंगे। सिक्स बोलते हैं तो सी का सिक्स हो जाएगा। डी का क्या कर लेंगे, डब्लू, तो ड्यू पीते हैं आप लोग, तो वहाँ से आप डब्लू कर लेंगे रिलेट। इसके बाद डी ई के बाद ई का क्या होगा, ई का क्या होगा, ई का होगा आपके भी, और इसका क्या होता है, इवनिंग, इवनिंग। इसके बाद आता है आपका एफ, तो A B C D E F आ गया, तो एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा, एफ का अपोजिट क्या होगा, एफ का अपोजिट होगा फोर, तो यू होता है, तो एफ ओ यू आर, तो एफ का अपोजिट क्या हो जाएगा, यू हो जाएगा। एफ जी आ गया, तो जी का होता है टी, तो आपने जी टी रोड का नाम सुना होगा, उससे ही क्या कर लेंगे आप लोग, रिलेट कर लेंगे। देखिए जी तक हम आ गए। इसके बाद आता है एच, तो एच का क्या हो जाएगा, एस, और आप रिलेट किससे करेंगे, हाई स्कूल। तो आप एच तक आ गए। अब यहाँ पे हम देख लेते हैं आई, आई का क्या होगा, आर, तो यहाँ से आप रिलेट कर लेंगे इंडियन RAILWAY, इंडियन RAILWAY, तो इंडियन RAILWAY आपके दिमाग में आ जाएगा। अभी हम आपको रिवाइज करा देंगे। जे आता है तो जे का क्या हो जाएगा, जंगल क्वीन, ठीक है। आगे आते हैं के पी, के का क्या होता है उल्टा, पी, तो कानपुर होता है, तो के का पी से आप कानपुर से रिलेट कर लेंगे। आगे आते हैं एल ओ, एल ओ का होता है आपका लव, तो देखिए एल का ओ और वी का ई, आप देख रहे होंगे कि एल का अपोजिट क्या हो जाएगा यहाँ पे, एल का अपोजिट ओ और वी का अपोजिट ई। अब आते हैं एम ए एन, मैन पे, तो एम का जो होगा एन, तो यहाँ पे इसको रिलेट कर लेंगे एम ए। देखिए याद कराते हैं, देखिए A to Z, B Y by, C X six, D W dew, E V evening, F U four, G T G T road, H S high school, I R Indian railway, J K J Q jungle queen, K P Kanpur, L O love, M N M N man, ठीक है। तो यहाँ से आप एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे घर पे एक दो बार, तो आपको पूरी चीज़ें क्या हो जाएंगी, दिमाग में फिट हो जाएंगी, और आप देखेंगे कि इसका फ़ायदा आपको अभी क्वेश्चन में कैसे मिलेगा। तो अब आते हैं हम डायरेक्ट क्वेश्चन पे।
तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आप बताएंगे बेसिक एच ए एन डी, यदि हैंड की CODING की गई है आपकी आई बी ओ ई से, आई बी ओ ई से, तो आप बताएंगे कि सिल्क की CODING किससे की जाएगी। तो आप ये देख रहे होंगे कि देखिए एच के बाद क्या आ रहा है, आई आ रहा है, आ रहा है कि नहीं। उसके बाद ए के बाद क्या आ रहा है, बी आ रहा है। मतलब कि एक एक लेटर क्या हो रहा है, फॉरवर्ड पैटर्न पे घूम रहा है। जैसे कि देखिए आई बी ओ ई है ना, आई लिख लेंगे, बी लिख लेंगे, ओ लिख लेंगे, ई लिख लेंगे। तो अब देखिए एच के बाद क्या आता है, प्लस वन आई, ए के बाद क्या आता है, प्लस वन बी, एन के बाद ओ आता है प्लस वन, डी के बाद ई आता है प्लस वन। तो आप देख रहे होंगे एक एक स्थान क्या हो रहा है, प्लस हो रहा है। तो ऐसे ही जब सिल्क की CODING हमको पूछी गई है तो यहाँ से भी तो एक एक लेटर आगे होगा। तो यहाँ से जब हमारा एक एक लेटर आगे होगा तो क्या होगा, एस के बाद क्या आता है टी, आई के बाद जे, एल के बाद एम, के के बाद आई जे के एल, के के बाद आता है एल। तो J T J M L, इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अब आगे आते हैं, देखिए क्वेश्चन नंबर टू आप देखेंगे, हैंड की CODING की गई है, हैंड की CODING की गई है ई ओ बी आई से, तो आप बताएंगे सिल्क की CODING किससे की जाएगी, सिल्क की CODING किससे की जाएगी। तो अब देखिए, अब यहाँ पे अगर आपको कुछ नहीं समझ में आता है तो डायरेक्ट आप क्या लिखेंगे, इनके ऊपर का लेटर प्लेस लिखेंगे। तो एच का आठ होता है, ए का ए का वन होता है, एन का चौदह, डी का चार होता है। यहाँ पे देखिए ई का फाइव, ओ का पंद्रह, बी का दो, आई का कितना होगा नौ। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे कि फॉरवर्ड पैटर्न आपको क्या हो रहा होगा, नहीं दिख रहा होगा, क्योंकि आठ के बाद पाँच, तो फिर यहाँ पे हमको वो लॉजिक सेम नहीं मिला है और सेम लॉजिक मिलना चाहिए कुछ। तो आप देख रहे होंगे यहाँ पे क्रॉस पैटर्न चल रहा है, दिख गया आपको, मतलब कि शुरू वाले का लास्ट वाले से, इस शुरू वाले लास्ट वाले का शुरू वाले से। तो यहाँ पे एस की CODING कितनी होती है उन्नीस, आई की नौ, एल की बारह, के की ग्यारह। तो आप देखिए यहाँ पे के है तो ग्यारह, तो यहाँ पे CODING क्या हो जाएगी बारह, तो बारह पे क्या आता है एल आता है, आ गया। ऐसे ही एस, तो एस की CODING किससे हो जाएगी टी से, एल की CODING किससे हो जाएगी एम से, आई की CODING किससे हो जाएगी जे से। तो ये दस पे आएगा, ये बीस पे आएगा और ये तेरह पे आएगा। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा एल एम जी टी, इसका आंसर हो जाएगा।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। सिर्फ पैटर्न आप समझिए कि पैटर्न कितने तरह से क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। आगे क्वेश्चन आता है हैंड। हैंड की CODING की गई है आपकी, थोड़ा सा बड़ा लिखिए, हैंड, हैंड की CODING की गई है ई ओ बी आई से, ई ओ बी आई से। तो सिल्क की CODING किससे की जाएगी इसके भी बताना है, सिल्क की CODING ही। तो आप फिर देख रहे होंगे इन सबके ऊपर हम क्या करेंगे, इनका लेटर प्लेस लिखेंगे तो आठ एक चौदह चार यही होगा। यहाँ पे पाँच, यहाँ पे आपका पंद्रह दो नौ आ गया, यही तो है ना क्वेश्चन। ई ओ नहीं, नहीं बी आई ई ओ है, सॉरी बी आई ई ओ है। अब देखिए यहाँ पे है दो, यहाँ पे नौ, यहाँ पे पाँच और यहाँ पे कितना है पंद्रह। तो आप देखेंगे क्या है, यहाँ पे ना आपको क्रॉस मिल रहा है, ना क्रॉस मिल रहा है, ना फॉरवर्ड मिल रहा है। तो यहाँ पे क्या है आपका रिवर्स मेथड, रिवर्स क्रॉस चलता है। तो यहाँ पे दो दो लेटर का पेयर बना के किया जाता है। तो देखिए एक के बाद दो, आठ के बाद नौ, तो चौदह के बाद पंद्रह, तो चार के बाद क्या पाँच। तो ऐसे यहाँ भी करेंगे उन्नीस नौ बारह और ये क्या हो जाएगा ग्यारह। तो यहाँ पे देखेंगे आप उन्नीस से यहाँ क्या होगा बीस, तो एस का क्या हो जाएगा टी। ऐसे ही नौ, नौ का दस कितना हो जाएगा, आई के बाद क्या आएगा जे, एल के बाद कितना हो जाएगा एम, के के बाद, तो ऐसे हो जाएगा इसका आंसर। तो बस आपको अगर लॉजिक कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो मेरा बताने का तरीका सिर्फ ये है कि आप इसके ऊपर लेटर प्लेस का क्या लिखेंगे, नंबर लिखेंगे, और उसके बाद आपको लॉजिक सीधे ना कुछ ना कुछ लॉजिक दिख जाएगा। अभी जब हम क्वेश्चन का लेवल बढ़ाएंगे तो आप लोग देखेंगे कि क्वेश्चन कितना आसानी से इस अप्रोच के साथ हो जा रहा है। तो आगे देखिए, जैसे लिखा है क्वेश्चन कि श्याम की CODING, श्याम की CODING की गई है आपकी जे एक्स भी ई पी से, जे एक्स भी ई पी से। तो आपको बताना है पिंकू की CODING किससे की जाएगी, पिंकू की CODING किससे की जाएगी। तो आप कुछ मत करिए, आप सीधे बस इनके लेटर प्लेस का क्या करिए, ऊपर का लिख दीजिए। तो एस होता है उन्नीस, एच आठ, वाई पच्चीस, ए का एक, एम का तेरह। तो जे का कितना होगा दस, एक्स का चौबीस, बी का बाईस, ई का पाँच और पी का सोलह। अब देखिए आपको क्या मिल रहा है। तो आप देखेंगे कि आपको रिवर्स में, इसमें फॉरवर्ड पैटर्न में कुछ नहीं मिल रहा है सीधे सीधे, तो आप रिवर्स चेक करेंगे। तो रिवर्स में आप देखेंगे कि ये उन्नीस से क्या हो गया है सोलह, और ये तेरह से क्या हो गया है दस। तो आप देख रहे होंगे कि तीन माइनस हो रहा है, तो कोई बात नहीं, यहाँ पे हम क्या कर देंगे माइनस तीन, और यहाँ भी क्या हो रहा है माइनस तीन हो रहा है। ऐसे ही देखिए आठ से क्या बना पाँच, और यहाँ पे यहाँ भी चल रहा है, अच्छा है। और यहाँ बीच में देखिए ज़रा क्या हुआ है, बीच में भी माइनस ही हुआ है। तो ऐसे ही आपको यहाँ भी करना पड़ेगा। तो यहाँ देखेंगे P का CODING कितना होता है, सोलह, आई का नौ, ये चौदह, के का ग्यारह, यू का इक्कीस। तो इक्कीस में से तीन जाएगा अट्ठारह, और अट्ठारह की CODING होती है आर. पी है सोलह, सोलह में से तीन जाएगा तो तेरह होगा, तेरह की CODING क्या होती है, एम होती है। अब ऐसे ही देखेंगे कि नौ, नौ यहाँ पे है तो यहाँ पे क्या लिखा जाएगा, तीन कम छः, तो छः की CODING क्या होती है, एफ। यहाँ के ग्यारह है तो तीन माइनस आठ होगा, आठ की CODING क्या होती है, एच। और ये चौदह है तो चौदह में से तीन जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह की CODING क्या होगी, के होगी। इसलिए इसका आंसर क्या होगा, आर एच के एफ एम। तो अब थोड़ा थोड़ा हम क्वेश्चन का लेवल भी बढ़ाएंगे और अपनी स्पीड को भी बढ़ाएंगे। तो आप देख लीजिए क्वेश्चन को कैसे करना है। अब देखिए, अब एक क्वेश्चन देख लीजिए आप। देखिए ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी की CODING की गई है U H I M I D Y T से, ठीक है। तो आपको बताना है फिर किंग की CODING किससे की जाएगी, किंग की CODING किससे की जाएगी। तो आप देखेंगे कि आपको ये आपका पोजीशन इंटरचेंज का क्वेश्चन होता है, पोजीशन बेस्ड पे। देखिए इसमें आपको जो ऊपर दिखा है वही वाला सभी लेटर क्या हो रहा होगा, नीचे भी दिख रहा होगा, बस उनका फॉर्म रीअरेंज होगा फ्रेंड्स। फॉर्म रीअरेंज होगा तो आप जान जाएंगे कि इसमें कोई लॉजिक जरूर नहीं लगा होगा। तो आप सीधे बस चेक करिए क्या लॉजिक लग रहा है। ये देखिए एच यहाँ पे आ जा रहा है, यू यहाँ पे, एम यहाँ पे, आई यहाँ पे, डी यहाँ पे, तो आई कहाँ पे, यहाँ पे, टी यहाँ पे और वाई। तो आप सीधे ऐसे यहाँ पे भी कर देंगे, आई को कहाँ भेज देंगे, यहाँ, के को यहाँ, जी यहाँ, एन यहाँ, आई के जी एन, इसका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब आगे आते हैं। अब देखिए आगे क्वेश्चन लिख लेते हैं, किंग। किंग की CODING किससे की गई है, P R M T, P R M T से की गई है। ठीक है, तो रेल की CODING किससे की जाएगी, रेल की CODING किससे की जाएगी। तो आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे हमने क्या लगाया है, अपोजिट लेटर का कॉन्सेप्ट लगाया है। आप देख रहे होंगे कि GT road, man, Indian railway, Kanpur. तो आप लगा दीजिए, आर है तो आर का क्या हो जाएगा, आई, ए है तो ए टू जेड, आई है इंडियन RAILWAY, एल है तो एल का लव होता है तो ओ, आगे आ लीजिए।
I Z R. अब देखिए दोस्तों, एक क्वेश्चन आता है आपका number letter series number coding पे। तो जैसे कि एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, बहुत पूछा जाता है SSC के एग्जाम में। तो लिखा है कैट, कैट की CODING किससे की गई है, 24 से। सैड, सैड की भी CODING किससे कर दी गई है, 24 से। तो आपसे पूछा गया बताइए भैया सी एच ई सी की CODING किससे की जाएगी। तो आप कुछ मत करिए, यदि आपको कुछ भी नहीं पता तो आप सीधे इनके लेटर प्लेस की वो लिखिए, इनका किस लेटर किस प्लेस पे लोग आएंगे। तो ये 3 पे आएगा, ये 1 पे आएगा और ये किस पे आएगा, 20 पे। तो आप देख रहे होंगे कि 20 इन तीनों का सम ही तो क्या है, 24, और यही क्या कर दिया गया है यहाँ पे लिखा गया है। लेकिन हो सकता है कि यहाँ पे 1 से गुणा कर दिया गया हो, तो आप आगे भी चीज़ों को क्या करेंगे, वेरीफाई करेंगे। तो यस की CODING क्या होगी, 19, इसकी 1 और इसकी 4, तो 19 1 20 और 20 4 24, यानी कि यहाँ भी सेम लॉजिक, तो वहाँ यही लॉजिक सेम यहाँ पे भी आप लगा देंगे। तो देखेंगे 19 8 और 5, तो 8 5 13 और 13 और 19 कितना हो जाएगा, 32, और 32 ही क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक लास्ट क्वेश्चन लेते हैं हम नंबर सीरीज का ही, नंबर CODING का ही। Hotel is equal to 12, hotel is equal to 12, तो एल ए एम बी। देखिए दोस्तों बहुत ही शानदार क्वेश्चन है ये। तो आप देख रहे होंगे कि ई की CODING क्या होती है, 5 होती है। तो क्या 5 का 5 डायरेक्ट लिख दिया जाए? तो इसी को चेक करने के लिए हमको दूसरा स्टेटमेंट दिया जाता है। तो आप देखेंगे कि 12 की CODING तो सीधे एल की हो गई, तो ऐसा तो हुआ नहीं होगा कि डायरेक्ट इन सब का लेटर प्लेस जोड़ के आंसर लिख दिया गया होगा। तो आप कहेंगे नहीं, तो चेक करते हैं आगे क्या हो सकता है। सबसे पहले इनका लेटर प्लेस लिखिए, तो यहाँ पे होगा 8, ये 15, 20, 5 और ये 12। तो आप जोड़ेंगे जब इन सबको तो आपका उत्तर आएगा 60। तो अब बताइए कैसे 60 से 12 बना होगा? तो आप कहेंगे सर 5 से डिवाइड किया गया होगा। तो 5 से डिवाइड क्यों किया गया होगा? क्योंकि यहाँ पे 1 से डिवाइड किया गया था तब जाके 5 आया था, क्योंकि यहाँ पे सीधे क्या था, एक ही लेटर का यूज किया गया था। लेकिन यहाँ पे आप देख रहे होंगे 1 2 3 4 5 लेटर का यूज किया गया, इसीलिए आपको 60 से 60 को 5 से डिवाइड करके 12 आया है और वही 12 को कहाँ पे लिख दिया गया है, यहाँ पे लिख दिया गया है। तो वही लॉजिक यहाँ पे आप लगाएंगे। एल का कोड 12, ए का 1, एम का 13 और डी का 4। तो 12 1 13, 13 13 26, 26 4, 26 4 हो जाएगा आपका कितना, 30, और 30 को 4 से करेंगे तो यही तो लॉजिक लगेगा ना। फिर से देखिए एक बार, एल का कितना होगा 12 और ए का कितना होगा 1, एम का 13, बारह, हाँ तेरह, और इसका कितना होगा चार, तो तेरह चार सत्रह, सत्रह एक अट्ठारह, और अट्ठारह और बारह कितना होगा तीस, और तीस को चार से करेंगे तो आएगा आपका सेवन पॉइंट फाइव, और यही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में, जो कि अगला टॉपिक होगा हमारा कैलेंडर का, और उसमें हम डिस्कस करेंगे कैलेंडर टॉपिक को। तब तक आप इस वीडियो को शेयर करिए और मिलते हैं बहुत जल्द दोस्तों। Thank you.